मुंबई की सड़कों पर कुछ दिन पहले एक बार फिर खौफ का साया गहरा गया था, जब एनसीपी नेता और पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी को गोली मारकर उनकी हत्या कर दी गई थी। एक ऐसा घटनाक्रम जिसने न केवल राजनीतिक गलियारों को हिलाकर रख दिया, बल्कि बॉलीवुड और बिल्डर लॉबी में भी चिंता की लहर पैदा कर दी। ये ऐसी पहली घटना नहीं थी, ऐसी ना जाने कितनी ही घटना हमारे सामने हो चुकी है। वहीं उन घटनाओं के पीछे एक नाम अक्सर सुनाई देता है, लॉरेंस बिश्नोई। जी हाँ, और इस घटना के बाद तो एक सवाल यहाँ हम सबके बीच उठ रहा है कि क्या लॉरेंस बिश्नोई गैंग अपनी दहशत फैलाने की कोशिश कर रही है? चलिए आज हम बात करते हैं इस पूरे मामले की सच्चाई के बारे में। नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। क्या लॉरेंस का मकसद है कुछ और? नॉर्थ पर कब्जा करने के बाद मुंबई नया टारगेट। क्या दाऊद की जगह ले रहा है लॉरेंस? बाबा सिद्दीकी के मर्डर या बॉलीवुड बिल्डरों पर धाक जमाने की कोशिश? बाबा सिद्दीकी जो राजनीति के साथ साथ रियल एस्टेट और बॉलीवुड में भी सक्रिय थे, पर जब 6 गोलियां चलाई गई तो पूरे शहर में दहशत फैल गई। बताया गया कि उन्हें 2 गोलियां पेट में और 1 गोली सीने में लगी है। अस्पताल में उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। इस हत्या ने न केवल राजनीतिक हलकों में बल्कि फिल्म उद्योग में भी हड़कंप मचा कर रख दिया है। पुलिस ने घटना के तुरंत बाद ही 3 संदिग्धों को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन और 3 अभी भी आरोपी फरार है। वहीं इस हत्या की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई की गैंग ने ली है, जो अपने तरीके से बॉलीवुड और बिल्डर लॉबी में अपनी धाक जमाने की कोशिश कर रहा है। बाबा सिद्दीकी की हत्या का यह मामला ऐसे समय में आया जब महाराष्ट्र में उपचुनाव का दौर चल रहा था। राजनीतिक समीकरणों में बदलाव और सत्ता संघर्ष के बीच सिद्दीकी की हत्या एक नई राजनीतिक चुनौती उत्पन्न कर सकती है। सिद्दीकी का नाम अक्सर बॉलीवुड के बड़े नामों के साथ जोड़ा जाता है और उनकी हत्या का राजनीतिक प्रभाव भी माना जा रहा है। जानकारी के अनुसार लॉरेंस बिश्नोई का मकसद सलमान खान जैसे बड़े सितारों पर धमकाकर मुंबई में अपनी पकड़ मजबूत करना है, या फिर यूं कहें कि सलमान खान को जान से भी मारना। वहीं अगर हम लॉरेंस से जुड़ी घटनाओं को देखें तो ये तरीका एकदम दाऊद इब्राहिम की तरह है। हम इस पर गौर करें तो यह न केवल हत्या है बल्कि यह एक संदेश भी है। वह सलमान खान को मोहरा बनाकर बॉलीवुड में अपना प्रभाव बढ़ाना चाहता है। वहीं इस मामले को लेकर पूर्व पुलिस कमिश्नर MN Singh ने भी कहा है, एनआईए ने हाल ही में लॉरेंस बिश्नोई और उसकी गैंग के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की थी, जिसमें इसे दाऊद के नक्शे कदम पर चलते हुए बताया गया। इस घटना ने सबको चौंका कर रख दिया है। बता दें कि बाबा सिद्दीकी को निशाना बनाने के पीछे कुछ गहरे कारण हो सकते हैं।
माना जा रहा है कि यह हत्या एक तरह की सुपारी थी, जिसमें हमलावरों को 2.5-2.5 लाख रुपए दिए जाने की बात कही जा रही है। यह वही तरीका है जो दाऊद इब्राहिम के समय में अपनाया जाता था। बाबा पर हमला करने से पहले उनकी रेकी की गई और इस तरह की तैयारी से तो साफ जाहिर होता है कि लॉरेंस गैंग किसी न किसी तरह मुंबई में अपनी धाक जमाने की कोशिश कर रहा है। अब सवाल यह उठता है कि बाबा सिद्दीकी की हत्या ने एक बार फिर से मुंबई की अंडरवर्ल्ड के खतरनाक चेहरे को उजागर किया है। क्या लॉरेंस बिश्नोई वास्तव में बॉलीवुड बिल्डर लॉबी में अपनी धाक जमाने की कोशिश कर रहा है या इसके पीछे और भी कारण है? इस हत्या ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं और अब तो पुलिस की कार्रवाई बताएगी कि खौफ कब तक मुंबई में सड़कों पर बना रहने वाला है। इस मामले में हर नई जानकारी के लिए जुड़े रहिए Janta Darbar News के साथ। हम आपको ताजा और सटीक जानकारी देने का वादा करते हैं। देखते रहिए आप Janta Darbar News.